2.4 आयनीकरण, आयोनाइजेशन। अम्ल एवं क्षारों के जलीय विलयन के व्यवहार को समझने का प्रयास समय-समय पर कई वैज्ञानिकों ने किया। स्वीडन के वैज्ञानिक आरेनियस ने सन अठारह सौ चौरासी में अपने अवलोकनों के आधार पर कहा कि अम्ल और क्षारों में कुछ विशिष्ट गुण होते हैं। उनके अनुसार अम्ल एक ऐसा अणु है जो कि जलीय विलयन में धनावेशित हाइड्रोजन आयन H plus charge तथा एक ऋणावेशित आयन में वियोजित होता है। इसी प्रकार क्षार जलीय विलयन में ऋण आवेशित हाइड्रोक्साइड आयन OH माइनस चार्ज और एक धनावेशित आयन में वियोजित होता है। ये आयन उपरोक्त क्रियाकलाप 6 में विद्युत चालन के लिए उत्तरदायी हैं। H2SO4 is equal to twice H plus charge plus SO4 2 minus charge. Ca OH whole twice is equal to Ca double plus charge plus twice OH minus charge. आयनीकरण आयोनाइजेशन मुख्यतः पदार्थ की विलयन में सांद्रता और उसके आयनों में वियोजित होने की क्षमता पर निर्भर करता है। स्वांते ऑगस्ट आरेनियस अठारह सौ उनसठ से 1927 वे स्वीडन के वैज्ञानिक थे। उन्होंने जलीय विलयनों में आयनिक पदार्थों की विद्युत चालकता को समझाया। उन्होंने सुझाव दिया कि आयनिक पदार्थ जलीय विलयन में अपने अवयवी आयनों में विभक्त हो जाते हैं तथा यही आयन विद्युत का चालन करते हैं। उन्होंने अम्ल और क्षार के गुणों को H प्लस आयन तथा OH माइनस आयन के बनने के आधार पर समझाया। उन्हें सन 1903 में नोबेल पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया।